मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai? पार्ट सेवन। Ye Kaali Kaali Aankhen. एक बात याद आई अभी मुझे। जब मैं माया से पहली बार मिला था, उस दिन ट्यूशन में, और हम दोनों ट्यूशन के बाद वॉक करके उसके घर जा रहे थे, तब मैंने माया से एक सवाल पूछा था, क्या मतलब होता है माया का? इल्यूजन, जो दिखता है लेकिन होता नहीं है, माया। तो कहाँ था मैं? हाँ, जग्गी के घर। राधा ने मेरा हाथ पकड़ा है और फिर उसके गेट पर दूर मुझे माया दिखती है। तो फिर क्या हुआ? पूरे तीन सेकंड तक माया और मैं एक दूसरे की आँखों में देख रहे थे। अगर ये बात चौथे सेकंड तक पहुँचती तो। लेकिन बात वहीं रुक गई क्योंकि चौथे सेकंड में राधा ने मेरा हाथ दबाया और पूछा कि क्या हुआ? मैंने वापस उसकी तरफ देखा, क्या कहा याद नहीं, लेकिन जब फिर से गेट की तरफ देखा तो वहाँ कोई नहीं था। अचानक से आती और अचानक से ही गायब हो जाती। ये है माया। और अगर मेरी लाइफ कोई बॉलीवुड की फिल्म होती तो मैं राधा का हाथ छोड़कर माया के पीछे भागता। कुछ ड्रामा होता, कुछ गलतफहमियाँ होती। मेरी लाइफ की कुछ बातें शायद तुम्हें फिल्मी लगें, लेकिन मैं कोई हीरो नहीं हूँ जो वो करता है जो सही है, जो थिएटर में बैठी ऑडियंस देखना चाहती है। मैं तब एक आम चौदह साल का लड़का था और मैं माया के पीछे नहीं गया, क्योंकि उस वक्त मेरी ज़िंदगी में काफ़ी सारी चीज़ पहली बार हो रही थी। पहली बार किसी लड़की ने मुझे चाहा था। पहली बार मैंने एक बियर पी थी। पहली बार एक लड़की के साथ बियर पी थी। और पहली बार किसी लड़की ने मेरा हाथ पकड़ा था।
अब सोचकर कुछ नया नहीं लगता है, लेकिन जब तुम पहली बार किसी का हाथ पकड़ते हो तो कोई आइडिया नहीं होता कि ये क्या फीलिंग है। मैं किसी को चाहूँ और वो भी मुझे चाहे। आदत नहीं थी मुझे ऐसी चीज़ों की। मैंने उस लम्हे से पहले हुई हर बात को उस रात के लिए भुला दिया और अपने तीन दोस्तों के साथ पार्टी में अपने आप को खो दिया। अगले दिन सब कुछ एक साथ याद आया तो मैंने सबसे पहले माया के घर फ़ोन किया। उसकी दादी ने फ़ोन उठाया और कहा कि वो सुबह से बीमार है और सो रही है। मैंने उनसे कहा कि उसे बता दें कि मैंने फ़ोन किया, लेकिन उसका फ़ोन नहीं आया। मैं सोचता रहा कि अगर उससे बात हो भी जाए तो तो मैं क्या कहूँगा? मैं तो जानता भी नहीं था कि वो मुझे पसंद करती थी भी कि नहीं। एक, दो, तीन, चार। चार दिन वो ट्यूशन नहीं आई। ट्यूशन वाली मैम से पूछा तो उन्होंने कहा कि शायद उसने प्राइवेट ट्यूटर ले लिए हैं। जग्गी से भी एक दो बार बातों में पूछा तो उससे कोई सीधा जवाब नहीं मिला। उसके हिसाब से तो माया कभी पार्टी पर आई ही नहीं थी। कहने में तो ज़्यादा कोशिश ही नहीं करी मैंने माया को ढूँढने की, क्योंकि क्या मिलता मुझे उसे ढूंढकर, क्या मिलता मुझे अपनी सच्चाई को फेस कर कर। अचानक से आई थी और अचानक से ही चली गई। माया को अपने बीते हुए कल का एक अधूरा सपना समझकर अपनी यादों में बंद कर दिया था मैंने। मेरी नज़र सिर्फ़ अपने आज पर थी। राधा। पार्टी में जो हुआ वो कुछ दिनों बाद पूरे स्कूल में सबको पता था। सबकी नज़र में राधा और मैं अब बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड थे। बड़ा अजीब लगा था मुझे ये तब। जब रिधि से कहना चाहा तो कह नहीं पाया और राधा से कहा भी नहीं, लेकिन उसे पता चल गया। पार्टी के बिल्कुल एक हफ़्ते बाद राधा और मैं पहली बार अकेले एक पिक्चर देखने गए। महेश भट्ट की आशिकी। और इंटरवल में मैंने उससे कह दिया, राधा आई लव you.
इस बार डर नहीं था, बेचैनी भी नहीं थी, क्योंकि मैं उससे कोई सवाल नहीं पूछ रहा था। मैं उसे जवाब दे रहा था। Priya, इस कहानी में आगे बढ़ने से पहले मुझे एक बात क्लियर कर देनी चाहिए। ये सब ग्यारह साल पहले हुआ था और हाँ, मैं सोच रहा हूँ तो लग रहा है कि कितना ना समझ था, बेवकूफ़ भी था, बिल्कुल एक बच्चा था मैं। इन बातों और उन दिनों और मेरे उन फैसलों के बारे में सोचकर थोड़ा थक रहा हूँ मैं। लेकिन सच बताऊँ तो वो चौदह साल वाला मैं बहुत खुश था। उसे ये सब उलझने, ड्रामा, ये ये कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही थी। उसकी ज़िंदगी उसके हिसाब से अच्छी ही कट रही थी। अभी तक मैंने तुम्हें सिर्फ़ अपने प्यार पाने की कहानी सुनाई है, लेकिन ये पहला दो तरफा वाला प्यार पाने के बाद मेरे दिमाग में कुछ नए सवाल आए। आखिर प्यार होता क्या है? ये दिखता तो नहीं है, लेकिन फिर भी होता है। तो क्या प्यार भी माया है? मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं Launchora का पॉडकास्ट Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai. ये एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे बताइए इंस्टाग्राम पर at L A K S H Y A dot D और वहाँ आपको मेरी बायो लिंक में मिलेंगे मेरे और Launchora के बाकी सारे podcast as well as links to our online store जहाँ आप मेरे बनाए कुछ प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं to support me and my podcast. Priya की कहानी अभी बाकी है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, जिसका नाम है पार्ट एट, क्या यही प्यार है?